Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं physical education के चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट MCQs को प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें से चैप्टर चल रहा है anatomy and physiology, जिसमें से टॉपिक है आज का रक्त परिसंचरण तंत्र यानी कि blood circulation. एंड दोस्तों, यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, वो भी बिल्कुल फ्री में। एंड हंड्रेड से ज़्यादा video previous year M C Qs question के बनाए गए हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, सभी क्वेश्चंस आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन फर्स्ट है कि रक्त परिसंचरण की खोज किसने की? तो इसकी खोज किया था रक्त परिसंचरण की विलियम हार्वे ने उन्नीस सौ ईस्वी में। नेक्स्ट है, हृदय का वजन कितना होता है? तो दोस्तों हृदय का वजन तीन सौ से साढ़े तीन सौ ग्राम तक होता है। नेक्स्ट है, शिराएं रक्त को किस ओर ले जाती हैं? जैसे कि हमारे हृदय में धमनी और शिरा यानी वेन्स और आर्टरीज होती है। जो शिराएं होती हैं हमारे समस्त शरीर से अशुद्ध रक्त को हृदय के दाएं वाले हिस्से में, दाएं अलिंद में लाकर छोड़ती हैं, और जो धमनी होता है, आर्टरी होता है, वह हमारे हृदय से शुद्ध रक्त को समस्त शरीर के अंगों तक पहुंचाता है। तो यहाँ क्या है, शिराएं यानी वेन्स रक्त को किस ओर ले जाती है? तो किस ओर ले जाती है? तो हृदय की ओर, शरीर के अंगों से हृदय की ओर, यहाँ पे सही होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, रक्त का मुख्य कार्य क्या होता है? तो यहाँ पे हो जाएगा ऑक्सीजन व पोषक तत्वों की सप्लाई, ठीक है। नेक्स्ट है, हृदय से फेफड़ों तक रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनी को क्या कहते हैं? तो दोस्तों हृदय से फेफड़ों तक यानी कि जो अशुद्ध रक्त होता है उसको फेफड़ों तक ले जा करके उस रक्त को शुद्ध करना, तो हृदय से लेकर फेफड़ों तक ले जाता है अशुद्ध रक्त को पल्मोनरी आर्टरी यानी कि पल्मोनरी धमनी। आपको याद रखना है कि धमनी यानी कि आर्टरी में हमेशा शुद्ध रक्त बहता है, लेकिन एक ही धमनी है पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी धमनी, जिसमें अशुद्ध रक्त बहता बहता है। और शिराओं में अशुद्ध रक्त बहता है, लेकिन शिराओं में एक ही शिरा है जैसे कि पल्मोनरी शिरा, जिसमें शुद्ध रक्त बहता है। ये आपको क्लियर रखना है। नेक्स्ट है दोस्तों, हृदय की बाहरी परत को क्या कहते हैं? जैसे कि तीन परत से बना होता है हृदय, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम, इंडोकार्डियम। तो यहाँ पे बाहरी परत को इपिकार्डियम बोलते हैं। इपिकार्डियम नहीं दिया रहेगा दोस्तों तो पेरिकार्डियम होगा, क्योंकि इपिकार्डियम जो है पेरिकार्डियम के तीन परतों से बना होता है, जिसमें सेरस नामक द्रव भरा रहता है। नेक्स्ट है थायराइड ग्रंथि में एक मिनट में कितना रक्त प्रवाह होता है? तो साढ़े तीन से छह एम एल। नेक्स्ट है हृदय की अंदरूनी परत को क्या कहते हैं? तीन परत से बना होता है, पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम। तो अंदरूनी परत को हम क्या कहेंगे? इंडोकार्डियम। नेक्स्ट है सबसे बड़ी धमनी कौन सी होती है? तो दोस्तों सबसे बड़ी धमनी होती है महाधमनी, यानी कि एरोटा, जो हृदय से निकलने वाला सबसे बड़ा धमनी है, और इसी के विभिन्न शाखाएं जो है हमारे शरीर के विभिन्न अंगों को ब्लड सप्लाई करती है। ठीक है, विभिन्न अंगों को ब्लड ब्लड सप्लाई करती है। नेक्स्ट है दोस्तों हृदय में कितने कक्ष होते हैं यानी चेम्बर? तो चार चेम्बर होते हैं। ऊपर के दो चेम्बर को अलिंद यानी आरटीएम और नीचे के दो चेम्बर को निलय यानी कि वेंट्रिकुलर कहते हैं। तो दो अलिंद दो निलय, चार कक्ष होते हैं। नेक्स्ट है हृदय की परतों के बीच कौन सा तरल पदार्थ भरा रहता है? तो दोस्तों हृदय के परतों के बीच सेरस नामक पदार्थ भरा रहता है, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है right ventricle and right atrial के मध्य कौन सा कपाट होता है? यानी कि राइट वेंट्रिकल और राइट आर्टिकल यानी कि दाएं निलय और दाएं अलिंद के बीच कौन सा कपाट होता है दोस्तों? तो ट्राइकैस्पिड कपाट होता है, जो तीन दरवाजों वाला होता है। नेक्स्ट है वही भी आप दोस्तों आपके बाएं अलिंद बाएं निलय के बीच पूछेगा कौन सा कपाट है, तो वहां पे हो जाएगा आपका बाइकैस्पिड, जिसे मिट्रल वाल्व कहते हैं। जैसे कि हृदय में चार वाल्व होते हैं, ये आप ध्यान में रखिएगा। ट्राइकैस्पिड, बाइकैस्पिड और दो सेमिलुनर वाल्व होते हैं, जैसे कि pulmonary valve and aorta aortic valve. Next है शरीर के निचले भाग से अशुद्ध रक्त को हृदय तक किसके द्वारा लाया जाता है? तो दोस्तों जो यहाँ पे शरीर के निचले भाग से पूछा है, जैसे कि शिराएं जो होती हैं हमारे शरीर के अंगों से अशुद्ध रक्त को हृदय की ओर लाती हैं, लेकिन इसमें शिराएं दो होती हैं, एक सुपीरियर वेना कावा, एक inferior vena cava. Superior vena cava जो होता है वह शरीर के ऊपरी भागों से सिर, गर्दन, कंधा, इन सबसे रक्त, अशुद्ध रक्त लेकर के दाएं अलिंद में आता है, और निचले भाग से हाथ, पैर और कुल्हों, इन सबसे हिप से रक्त लाता है आपका इंफीरियर वेना कावा। तो यहाँ पे शरीर के निचले भाग से अशुद्ध रक्त को हृदय तक किसके द्वारा लाया जाता है? तो इंफीरियर वेना कावा। और दोनों खुलते हैं आपके दाएं अलिंद में ही।
नेक्स्ट है, एक सामान्य मनुष्य का सिस्टोलिक रक्तदाब कितना होता है? तो दोस्तों सिस्टोलिक रक्तदाब होता है एक सौ दस से एक सौ तीस एम एम एच जी, एक सौ दस से एक सौ तीस एम एम एच जी। वहीं पर डायस्टोलिक प्रेशर पूछेगा तो सत्तर से नब्बे एम एम एच जी। और जो हमारा ब्लड प्रेशर होता है दोस्तों एक सौ बीस एक सौ अस्सी होता है, यानी कि एक सौ बीस जाने का और अस्सी आने का। जैसे सिस्टोलिक और जैसे कि हमारे हृदय में दो क्रियाएं होती हैं, सिस्टोल एंड डायस्टोल। जब सिस्टोल होता है, जब बाएं निलय के संकुचन के दौरान रक्त संकुचन होता है तो रक्त हमारे शरीर की तरफ एओर्टा के द्वारा भेजा जाता है, तो उस समय धमनियों पर दबाव पड़ता है, जो वही दबाव दबाव जो है वो सिस्टोलिक प्रेशर होता है। और वहीं पर डायस्टोलिक कब होता है? जब बायां निलय पुनः प्रकुंचित होता है, यानी कि शिथिलन में आता है, यानी कि रक्त वो भेजने के बाद फिर आराम की अवस्था में थोड़ा आता है, आने लगता है, तो उस दौरान जो दाब धमनियों पर लगता है उसको डायस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों कि रक्त क्या है? तो रक्त क्या है? एक तरल संयोजी ऊतक है। नेक्स्ट है, एक सामान्य व्यक्ति के शरीर में कितना रक्त होता है? एक सामान्य व्यक्ति के शरीर में पाँच से छह लीटर रक्त होता है। नेक्स्ट है, रक्त को ऑक्सीजन कहाँ से मिलता है दोस्तों? तो रक्त को ऑक्सीजन मिलता है फेफड़ों से। ठीक है, जैसे कि हृदय से पल्मोनरी आर्टरी यानी पल्मोनरी धमनी ले जाती है फेफड़ों की तरफ। अब फेफड़ों में जो अशुद्ध रक्त होता है उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड, जैसे कि फेफड़ों में एल्वियोलाई जो होती है वहीं पे कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का विनिमय होता है, यानी कि जो रक्त का अशुद्ध अशुद्ध रक्त का कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो एल्वियोलाई ले लेता है और एल्वियोलाई में जो ऑक्सीजन होता है उसको रक्त ले लेता है। ठीक है, दोनों में अदला बदली हो जाता है और रक्त शुद्ध अशुद्ध रक्त शुद्ध हो जाता है। नेक्स्ट है, हृदय रक्तवाहिनी एवं लिम्फेटिक से मिलकर कौन सा तंत्र बना होता है? तो दोस्तों हृदय, रक्तवाहिनी और लिम्फेटिक से मिलकर रक्त परिसंचरण तंत्र बना होता है। नेक्स्ट है, मनुष्य के रक्त में कैल्शियम की कितनी मात्रा होती है? तो रक्त में होता है दस मिलीग्राम प्रति डी एल या आप सोलह से सत्रह ग्राम बोल सकते हैं। नेक्स्ट है, रक्त का थक्का बनाने में कौन सा सहायक होता है दोस्तों? तो इसमें आपका कैल्शियम जो है रक्त का थक्का बनाने में सहायक होता है।
एंड दोस्तों हमारे रक्त में प्लेटलेट्स जो होता है वह रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है। प्रोटीन्स में फाइब्रिनोजन, प्रोथ्रोम्बिन एंड विटामिन में विटामिन के और तत्वों में कैल्शियम, ये हमारे रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों रक्त में प्लाज्मा कितने परसेंट होता है। जैसे जैसे कि दोस्तों हमारा रक्त दो प्रकार का होता है, रक्त प्लाज्मा और रक्त कणिका, जिसमें से ब्लड सेल्स, जिसमें से प्लाज्मा जो है पचपन परसेंट पाया जाता है और पैंतालीस परसेंट हमारा रक्त कणिका पाया जाता है, ब्लड सेल्स, जिसमें R B C, W B C, platelets आते हैं। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, पचपन से साठ परसेंट। नेक्स्ट है हृदय की तरफ रक्त ले जाने वाली वाहिनी क्या कहलाती है। हृदय की तरफ, ध्यान से सुनिएगा, हृदय से हृदय की तरफ ले जा रही है तो इसको हम सिराएं कहेंगे। हृदय से दूर अंगों की तरफ पूछेगा तो वह धमनी हो जाएगा। नेक्स्ट है हृदय का अंडा, हृदय हृदय का आकार कैसा होता है। तो दोस्तों हृदय का जो आकार होता है बंद मुट्ठी के जैसा होता है। नेक्स्ट है आराम की स्थिति में एक सामान्य व्यक्ति के हृदय से एक मिनट में कितना रक्त प्रवाह होता है, जिसको हम कार्डियक आउटपुट कहते हैं। तो दोस्तों यह आपका पाँच लीटर के लगभग रक्त प्रवाह होता है। जैसे कि कार्डियक आउटपुट ज्ञात करने का सूत्र होता है स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट। स्ट्रोक वॉल्यूम हमारा सत्तर होता है और हार्ट रेट हमारा बहत्तर होता है। स्ट्रोक वॉल्यूम वो होता है जो एक बार में रक्त पंप करता है हमारे अंगों को, तो जितनी पंप करता है उसको स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं, एक बार में, एक धड़कन में। और एक मिनट में जितना रक्त पंप करता है उसको कार्डियक आउटपुट कहते हैं, और एक धड़कन में जितना रक्त पंप करता है उसको स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। तो स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट, तो एक मिनट में कितना हार्ट रेट होता है, बहत्तर बार, स्ट्रोक वॉल्यूम सत्तर बार, तो सत्तर बहत्तर का आप गुणा करेंगे तो पाँच दशमलव जीरो चार हो जाएगा। यानी कि एक मिनट में यानी कार्डियक आउटपुट जो होता है वह पाँच दशमलव जीरो चार यानी कि पाँच लीटर के बराबर होता है। ठीक है। नेक्स्ट है एक सामान्य व्यक्ति का स्ट्रोक वॉल्यूम कितना होता है दोस्तों, तो एक सामान्य व्यक्ति का स्ट्रोक वॉल्यूम सत्तर से बहत्तर एम एल होता है। कितना होता है, सत्तर से बहत्तर एम एल होता है। नेक्स्ट है दोस्तों कार्डियक आउटपुट का सूत्र क्या है, तो इसका सूत्र होता है हार्ट रेट गुणे स्ट्रोक वॉल्यूम या स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट, यही होता है। नेक्स्ट है एक एरोबिक खेल के खिलाड़ी का स्ट्रोक वॉल्यूम कितना है। तो दोस्तों आप जितना ही कसरत करेंगे, व्यायाम करेंगे, आपका स्ट्रोक वॉल्यूम क्षमता बढ़ता जाएगा। ठीक है, तो आपका एक सौ बीस हो जाएगा।
एक एरोबिक खेल के खिलाड़ी के स्ट्रोक वॉल्यूम एक सौ बीस हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक खिलाड़ी के खेलते समय कार्डियक आउटपुट कितना होगा? तो दोस्तों जैसे कि सामान्य अवस्था में हमारा कार्डियक आउटपुट पाँच लीटर होता है, पाँच दशमलव जीरो चार लीटर। वही हम खेलते हैं तो बहुत स्पीड से हमारा रक्त सप्लाई होता है, बहुत स्पीड से हमारा दिल धड़कता है, हृदय धड़कने लगता है। तो जितना स्पीड से धड़केगा उतना जल्दी जल्दी आपका ब्लड स्ट्रोक वॉल्यूम भी ज़्यादा रहेगा। तो यहाँ पे आपका बाईस लीटर हो जाएगा। ठीक है, कार्डियक आउटपुट एक खिलाड़ी खेलते समय जो होगा बाईस लीटर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक सहनशीलता वाला खेल यानी इंड्योरेंस स्पोर्ट में दक्ष खिलाड़ी का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? तो दोस्तों इसका हृदय जो है सहनशीलता वाला यानी वो प्रशिक्षित हो गया है तो उसका हृदय जितना ही जो जितना भी ज्यादा प्रशिक्षित होगा उसका हृदय की धड़कन जो है उतना ही नॉर्मल होगा, कम होगा। यानी जब क्रिया करता रहेगा तो आपका हार्ट रेट बहुत ज्यादा हो जाएगा, एक सौ पचास से एक सौ अस्सी तक हो जाएगा। बट जब आप प्रशिक्षित हो जाएंगे उस समय के आराम की स्थिति में आपका जो हार्ट रेट हो जाएगा वह चालीस से पैंतालीस बार यानी चालीस से पचास बार हो जाता है। जैसे कि नॉर्मल, जैसे कि साधारण स्थिति में जो एक्सरसाइज नहीं करता है, मतलब नॉर्मल लोग होते हैं उन लोगों का बहत्तर बार होता है, लेकिन जब वो प्रशिक्षित हो जाता है तो हृदय की धड़कन जो है चालीस से पैंतालीस बार हो जाती है। नेक्स्ट है, एक अच्छे खिलाड़ी के हृदय का भार कितना होता है दोस्तों? तो एक अच्छे खिलाड़ी जो हमेशा कसरत करता है, व्यायाम करता है और फिजिकल एक्टिविटी करता है, जैसे कि नॉर्मल में हृदय का भार जो है तीन सौ से साढ़े तीन सौ ग्राम होता है, बट एक अच्छे खिलाड़ी का जो हृदय का भार होगा वो पाँच सौ से साढ़े पाँच सौ ग्राम हो जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है left ventricle and left atrial auricle के मध्य कौन सा कपाट होता है दोस्तों? लेफ्ट यानी कि बायां अलिंद बायां निलय के बीच कौन सा कपाट है? तो बाइकस्पिड या उसे मिट्रल वाल्व भी कहते हैं। ठीक है, और वही दायां अलिंद दायां निलय में कहेगा तो ट्राइकस्पिड वाल्व, बायां अलिंद बायां निलय के बीच बाइकस्पिड या मिट्रल वाल्व, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है right ventricle and pulmonary artery के मध्य कौन सा वाल्व होता है? ठीक है, राइट वेंट्रिकल यानी कि दायां निलय और पल्मोनरी आर्टरी यानी कि पल्मोनरी धमनी के मध्य कौन सा वाल्व होता है? तो यहाँ पे सेमिलुनर वाल्व होता है यानी पल्मोनरी वाल्व होता है। दो सेमिलुनर वाल्व होता है, एक पल्मोनरी वाल्व, एक एरोटिक वाल्व। पल्मोनरी वाल्व क्या करता है, इसी के रास्ते दायां निलय से ब्लड सप्लाई होकर के जाता है फेफड़ों की तरफ। एंड एरोटिक वाल्व क्या करता है, उस दरवाजे के रास्ते जाता है शुद्ध रक्त बाएं निलय से एरोटा यानी महाधमनी की तरफ, जो शरीर समस्त शरीर को शुद्ध रक्त भेजता है। नेक्स्ट है दोस्तों, हृदय में कितने वाल्व होते हैं? हृदय में चार वाल्व होते हैं। दायां अलिंद दायां निलय के बीच ट्राइकस्पिड वाल्व, बायां अलिंद बाएं निलय के बीच बाइकस्पिड वाल्व या मिट्रल वाल्व एंड दाएं निलय और पल्मोनरी आर्टरी के बीच पल्मोनरी वाल्व एंड बाएं बाएं निलय और आर्टरी के बीच होता है आपका एरोटिक वाल्व। नेक्स्ट है धमनियां यानी आर्टरीज किस प्रकार का रक्त लेकर जाती हैं? तो धमनियों में हमेशा शुद्ध रक्त बहता है, ये ध्यान में रखिएगा। तो धमनियां जो है वो शुद्ध रक्त लेकर जाती हैं। धमनियां रक्त ले जाती हैं किसकी ओर? हृदय से दूर ले जाती हैं, यानी अंगों की तरफ शुद्ध रक्त को। नेक्स्ट है शिराएं रक्त ले जाती हैं, ये तो हृदय की ओर ले जाती है, यानी अंगों से हृदय की ओर अशुद्ध रक्त को लाती हैं। नेक्स्ट है रक्त का मुख्य कार्य क्या होता है? ऑक्सीजन तथा पोषक तत्वों की सप्लाई, कार्बन डाइऑक्साइड को हृदय से फेफड़ों तक ले जाना। यहाँ पे ए एंड बी दोनों ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है एनीमिया बीमारी किस कारण से होती है? तो ये रक्त की कमी से हो जाती है, जैसे उसमें हीमोग्लोबिन की कमी हो जाता है। नेक्स्ट है हीमोग्लोबिन कौन से रक्त कोशिका में पाया जाता है? तो यह आर बी सी यानी कि रेड ब्लड सेल्स में पाया जाता है, लाल रक्त कोशिका में, जो ऑक्सीजन का परिवहन का काम करता है। नेक्स्ट है साधारण व्यक्ति में औसत जैविक क्षमता कितना होता है दोस्तों? तो हमारी जो जैविक क्षमता होता है वाइटल कैपेसिटी, वो चार दशमलव छः लीटर होता है और टोटल लंग कैपेसिटी पाँच दशमलव आठ होता है, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे चार से पाँच लीटर आपका सही हो जाएगा, लेकिन एग्जैक्ट पूछेगा तो चार दशमलव छः होगा, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक दबावों का अंतर क्या होता है? सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दबावों का अंतर क्या होता है? तो दोस्तों सिस्टोल और डायस्टोल के बीच के अंतर को हम, दबाव के अंतर को हम पल्स प्रेशर कहते हैं। क्या कहते हैं? पल्स प्रेशर, यानी कि नाड़ी दाब। नेक्स्ट है हीमोग्लोबिन का क्या कार्य होता है? तो दोस्तों हीमोग्लोबिन का क्या कार्य होता है? हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन का संवहन करता है, यानी कि समस्त शरीर के एक एक अंग एक एक कोशिकाओं तक पहुंचाता है, है ऑक्सीजन को। नेक्स्ट है हृदय की सबसे मोटी मांसपेशी कौन सी होती है दोस्तों? तो हृदय तीन मांसपेशियों से परतों से बना होता है, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम एंड इंडोकार्डियम, जिसमें से सबसे मोटी मांसपेशी की परत होती है एंडोकार्डियम, ठीक है, जिसके अंदर आपका दो अलिंद दो निलय, यानी कि हृदय के चारों कक्ष होते हैं। नेक्स्ट है हीमोग्लोबिन में हीम तथा ग्लोबिन से क्या तात्पर्य है? तो हीमोग्लोबिन में हीम और ग्लोबिन, हीम से तात्पर्य आयरन और ग्लोबिन से तात्पर्य प्रोटीन है, यानी कि आयरन प्लस प्रोटीन से बना होता है आपका हीमोग्लोबिन। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और बेहतरीन तैयारी के लिए डेली बेसिस से मेरे चैनल पर बने रहिए। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।